तो आज Adolf Anderssen की मज़ेदार गेम देखेंगे। ये गेम 1860 में Breslau, Poland में खेली गई थी। Adolf Anderssen ने अपनी क्वीन को सेक्रीफाइस करके बहुत ही खतरनाक तरीके से चेकमेट किया। एक के बाद एक अपने पीसों को सेक्रीफाइस करते गए और आखिर में चेकमेट कर दिया। तो White pieces के साथ Adolf Anderssen है और Black pieces के साथ Suhle Bertholod। तो Adolf Anderssen ने शुरुआत की थी E4 से। E5, knight F3, knight C6, bishop C4, Italian game, bishop C5, Giuoco Piano game, B4, Evans Gambit. तो यहाँ पर इस गैम्बिट में बी पॉन को सेक्रीफाइस करके फिर आगे जाकर सेंटर पर प्रेशर बनाया जाता है। तो ब्लैक ने इस पॉन को कैप्चर किया। Bishop takes B four, Evans Gambit accepted, C three, bishop C five. तो यहाँ से डी फोर कर सकते हैं, लेकिन Adolf Anderssen ने पहले किंग साइड कैसल कर लिया। डी सिक्स, डी फोर और बिशप पर प्रेशर है और एक ही मूव है बिशप बी सिक्स। लेकिन ब्लैक ने पहले पॉन को कैप्चर किया। E takes D four, C takes D four, bishop B six, D five और नाइट पर प्रेशर बनाया। नाइट ए फाइव करके बिशप पर प्रेशर बनाया। लेकिन एंडरसन ने पहले अपने बिशप को ना बचाकर पहले बिशप बी टू किया। तो ब्लैक अगर इस बिशप को लेता है तो यहाँ से इस रुक पर प्रेशर बना सकते हैं और ब्लैक फिर इस रुक को नहीं बचा पाता। और साथ में यहाँ पर क्वीन ए फोर चेक दे सकते हैं और फॉर्क के साथ इस नाइट को लिया जा सकता है। तो ब्लैक ने पहले इसी वजह से बिशप को नहीं लिया और ब्लैक ने कंटिन्यू किया नाइट एफ सिक्स करके। तो एंडरसन ने अपने बिशप को बचा लिया। Bishop D three, bishop G four और नाइट को पिन कर दिया। तो एंडरसन ने अपनी opening जारी रखी, नाइट सी थ्री, सी सिक्स। तो ब्लैक अपने नाइट के लिए थोड़ी जगह बनाना चाहता है, यहाँ पर कुछ एक्सचेंजेस करवा के। नाइट ई टू। तो एंडरसन अपने नाइट को किंग साइड पर शिफ्ट करके यहाँ पर आगे जाके प्रेशर बना सकते हैं। ब्लैक अगर नाइट को एक्सचेंज करवाता है तो फिर जी टेक्स बिशप और फिर ये जी फाइल सेमी ओपन हो जाएगी। तो Adolf Anderssen अपने किंग को एच वन पर लाकर यहाँ पर प्रेशर बना सकते हैं, रुक को जी वन पर लाकर। तो ब्लैक ने पहले किंग साइड कैसल कर लिया, क्वीन ई टू, और इरादे साफ है और दोनों बिशप्स का टारगेट किंग साइड पर ही है। तो एंडरसन अटैक करने से पहले अपने पीसों को सेट कर रहे हैं बोर्ड पर, लेकिन ब्लैक ने किंग साइड पर ध्यान नहीं दिया और पहले रुक सी एट मूव किया। तो ब्लैक क्वीन साइड पर ज़्यादा ध्यान दे रहा है। तो Adolf Anderssen ने अपना अटैक जारी रखा क्वीन जी फाइव करके। तो ये नाइट बिशप पर सपोर्ट बना रहा है। तो Adolf Anderssen आगे जाकर अपने बिशप को नाइट के बदले में एक्सचेंज करवा के इस बिशप को ले सकते हैं। तो इसी वजह से ब्लैक ने पहले अपने बिशप को एक्सचेंज करवाया, bishop takes knight, G takes bishop, और ये एक्सचेंजेस करवाने के चक्कर में ये जी फाइल अभी ओपन हो चुकी है। तो एंडरसन अभी आराम से अपने किंग को एच वन पर लाकर यहाँ पर प्रेशर बना सकते हैं ब्लैक के किंग पर। तो ब्लैक ने कंटिन्यू किया सी टेक्स डी फाइव करके, king H one, knight C four और प्रेशर बिशप पर है। और ये बिशप बहुत ही मेन है इस गेम में। तो अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि एंडरसन ने क्या मूव किया होगा। और आगे बढ़ने से पहले जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा और ऐसी ही मज़ेदार गेम्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो एंडरसन ने अपने बिशप को नहीं बचाया और डायरेक्ट चेकमेट की थ्रेट दी रुक जी वन करके। तो ब्लैक अभी बिशप को तो नहीं ले पाएगा और ब्लैक यहाँ से जी सिक्स मूव करता है। तो बिशप टेक्स नाइट और क्वीन पर प्रेशर है, लेकिन ब्लैक अपनी क्वीन को नहीं बचा सकता क्योंकि फिर क्वीन एच सिक्स आ रहा है और फिर इस चेकमेट को ब्लैक नहीं बचा पाता। तो क्वीन को तो मूव नहीं कर सकते, लेकिन ब्लैक एच सिक्स कर सकता है और ब्लैक भी यहाँ पर क्वीन पर प्रेशर बना सकता है एंडरसन की। और फिर इस पॉन को कैप्चर करते हैं तो बिशप चला जाएगा। तो यहाँ से क्वीन एच फोर कर सकते हैं, लेकिन ब्लैक जी फाइव नहीं कर सकता क्योंकि दो मूव में चेकमेट आ रहा है। रुक टेक्स जी फाइव चेक और किंग के पास एक ही मूव है और ब्लैक रुक को नहीं ले पाएगा क्योंकि क्वीन एच एट चेकमेट है। और ब्लैक अपने किंग को मूव करता है एच सेवन पर, तो ई फाइव और चेकमेट, लेकिन ब्लैक ने पहले जी सिक्स नहीं किया और पहले अपने नाइट को ई एट पर मूव किया और जी सेवन पॉन पर सपोर्ट बनाया और साथ में क्वीन एक्सचेंजेस की ऑफर है। तो अभी इस क्रिटिकल सिचुएशन में वीडियो पॉज करके सोचिए कि Adolf Anderssen ने क्या मूव किया होगा।
तो वो मैंने जो बताया था आपको शुरुआत में, वो पॉइंट आ चुका है। तो Adolf Anderssen ने अपनी क्वीन को सेक्रीफाइस कर दिया और इस जी सेवन पॉन को कैप्चर किया। क्वीन टेक्स जी सेवन और ब्लैक को फोर्सफुली इस क्वीन को लेना ही पड़ेगा, क्योंकि किंग के पास तो कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो ब्लैक ने खुशी खुशी इस सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया। नाइट टेक्स क्वीन और अभी आप देखिए कि किस तरीके से Adolf Anderssen चेकमेट करते हैं। तो एंडरसन ने रुक टेक्स नाइट चेक दिया और बिशप का सपोर्ट है तो किंग के पास एक ही ऑप्शन है, किंग एच एट और एक और सेक्रीफाइस, रुक जी एट और डबल चेक है। और खास बात ये है कि दोनों पीस पर कोई सपोर्ट नहीं है, तो ये सेक्रीफाइस को भी लेना ही पड़ेगा। King takes rook, rook G one check और एक के बाद एक पीस जुड़ रहे हैं और अभी तो कोई मूव है ही नहीं किंग के पास, तो क्वीन को ही लाना पड़ेगा बीच में। क्वीन जी फाइव और final move rook takes queen और चेकमेट। और ऐसी ही गेम्स देखते रहने के लिए चैनल पर बने रहिए।